दोस्तो माइक्रो मैक्स का नया स्मार्टफोन इन नोट वान इसमें चीनी कम है लेकिन ये शुगर फ्री नहीं है अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो लाइक जरूर कीजिए देखते रहें तो माइक्रो मैक्स ने फिर से एंट्री मार दी है मोबाइल सेग्मेंट में और उन्होंने दो स्मार्टफोन इंडिया में लॉंच किये हैं एक तो है माइक्रो मैक्स इन नोट वान और इसका प्राइजिंग है ये शुरू होता है 10,9999 रुपे से प्राइजिंग भी काफी अच्छा है और अच्छी बात ये है कि माइक्रो मैक्स एक इंडियन कमपनी है चीनी कम है इन शब्दों का इसलिए उप्यों किया गया है क्योंकि अभी भी बहुत सारे जो कॉंपोनेंट्स है ये चाइना में बनते हैं कह सकते हैं कि इंडिया में अभी भी एक तरह से एसेंबलिंग होती है स्मार्टफोन की लेकिन फुल हैंसेट मैनुफाक्शरिंग इन इंडिया होने के लिए काफी समय लगने वाला है तो चलिए सबसे पहले मैं आपको ये जो नोट वन स्मार्टफोन है इसकी अन्बॉक्सिंग करके बताता हूं और म यहां पर लिखा हुआ है वी आर इन फॉर इंडिया वैसे यह जो नोट वन स्मार्टफोन है इसे मैंने अलग से फिलिप कार्ट से और भी किया हुआ है तो चलिए मैं आपको इसकी अन्बॉक्सिंग करके बताता हूं यह दिखे इस परकार से यह जो स्मार्टफोन है इसे अब यह एकसाइटिंग कलर उप्षण्सम्में अविलिबल है मैंने जी और किया हुआ है वो दूसरा कलर विरेंट है यह वाइट कलर विरेंट है और जहां तक मुझे लगता है कि यह जो वाइट कलर विरेंट है यह इतना ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है लेकिन चले दिया हुआ है तो इस box में silicon case नहीं दिया हुआ है और earphones भी नहीं दिया हुआ है यह triple slots के साथ में आता है मतलब कि एक dedicated micro sd card slot इसमें दिया हुआ है पीछे fingerprint sensor भी दिया हुआ है और जो camera का module है यह दिखें इस प्रकार से है थोड़ा सा बाहर की तरफ आता है Micromax in Note 1 इसका pricing बहुती बढ़िया है 10,999 रुपे 4GB 64GB वाला जो variant है उसकी और जो specifications है यह भी काफी अच्छा है लेकिन जो build और finishing है मुझे लगता है कि थोड़ा सा और भैतर होता तो अच्छा होता अगर Micromax को वाके में जो दूसरे players है उन्हें टककर देना है तो उन्हें जो quality है उस पर थोड़ा सा और ध्यान देना पड़ेगा वैसे जो Note 1 smartphone है इसके जो body है यह plastic की बनी हुई है जो frame है यह भी plastic का है और जो back panel है यह भी plastic का है जब आप इस handset को हाथ में पगरते हैं तो आपको वो plastic की feel मिलता है इस price segment में जो दूसरे smartphones है उनका जो build और finishing है काफी बढ़िया है अगर आप इस smartphone को उन दूसरे smartphones के साथ में comparison करेंगे तो ज़्यादा करके chances है कि आपको जो दूसरे smartphones है वो ज़्यादा पसंद आने वाले है तो यह बहुत important चीज है micromax को जो quality है build quality उस पर ज्यादा ध्यान देना है यह stock android run कर रहा है android 10 out of the box और जो screen है 6.67 inches का है full HD plus resolution के साथ में आता है IPS infinity display है rear side पर quad camera setup दिया हुआ है 48 megapixel primary camera 5 megapixel 2 megapixel और 2 megapixel के camera setups और जो front camera है वो 16 megapixel का है camera की जो quality है काफी बढ़िया है यह कुछ samples है जो मैंने इसी smartphone के साथ में shoot किया हुआ है खास करके जो night shot है काफी बढ़िया आ जाते हैं तो इस price में camera की जो quality है definitely impressive है यह dual quality support करता है इसमें built-in FM radio भी दिया हुआ है जो कि Indian use के लिए बहुत ही important है 5000 image की बैटरी है और इतना बैटरी होने के बावजुद भी जो handset का वजन है वो काफी हद तक control में है 196 grams type C port दिया हुआ है और अच्छी बात यह है कि box के अंधर ही 18 watt का fast charger भी दिया हुआ है performance के अगर बात करें तो इसमें Mediatek Helio G85 Wokta Core प्रसेसर का उप्योग किया गया है Mediatek Helio G85 यह एक powerful प्रसेसर है कुछ तक आप इस पर games खेल पाएंगे और जो 5000 image की battery है यह आपको तकरीबन 2 से 8,5 दिन का battery life दे सकती है और of course fast charging भी supported है तो 10,999 रुपीस में मुझे लगता है कि यह एक बहुत ही बड़िया option है खास करके क्योंकि यह एक Indian company है यह जो product है आप इसे flip card से order कर सकते हैं जहां पर यह available है उसका link मैंने video के description में दिया हुआ है इस video को like कीजिए और देखते रहे हैं